हेलो एवरीवन, मैं Pooja Chaudhary khushi makeovers से वेलकम टू माय चैनल. तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ ग्लोबल हाईलाइटिंग कि किस तरीके से हम लोगों को ग्लोबल हाईलाइटिंग करनी चाहिए बालों में और किस तरीके का बाल हम लोग यूज़ करेंगे वो भी मैं आज आप लोगों के साथ में शेयर करूंगी। किस तरीके से हम लोग करेंगे वो भी पूरा आप लोगों को मैं तरीका बताऊंगी ग्लोबल हाईलाइटिंग करने का। बहुत इजीली आप लोगों को समझ में आएगा और बहुत इजीली आप लोग कर भी पाएंगे। हाईलाइटिंग किस तरीके से होगी मैं आपके साथ पूरा तरीका शेयर करूंगी, बहुत ही इजी लैंग्वेज में, बहुत ही आसान तरीके से। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसके लिए हम लोगों को क्या क्या यूज करना है वो मैं आप लोगों को बता दूं। हम लोगों को यूज करना है इसके लिए डेवलपर, ब्लोंडर और ट्यूब। हम लोग स्ट्रिक्स का ट्यूब ले रहे हैं सेवन पॉइंट थ्री। जो शेड हम लोगों को करना है वो है सेवन पॉइंट थ्री और इसके लिए हम लोगों को चाहिए ब्लॉन्डर। इस तरीके से देखिए ब्लॉन्डर पाउडर है, ये हम लोगों को चाहिए, ये भी स्टिक्स का है। उसके बाद हम लोगों को चाहिए फोर्टी वॉल्यूम डेवलपर। इस तरीके से हम लोग डेवलपर लेंगे, ये अरोमा का है। और आप लोग ऐसा नहीं है कि ट्यूब अगर आप लोग आ, किसी अदर ब्रांड का यूज़ कर रहे हैं तो आप लोग को डेवलपर किसी और अदर ब्रांड का आप लोग यूज़ नहीं कर सकते। बहुत ईजिली कर सकते हैं, बहुत आसानी से आपका काम होगा और बिल्कुल भी आपको दिक्कत नहीं होगी। उसके अलावा हम लोगों को चाहिए एक बाउल और एक ब्रश। उसके बाद हम लोगों को चाहिए सिल्वर फॉइल, जो नॉर्मल हम लोग अपने घर पर आ, किचन में यूज़ करते हैं सिल्वर फॉइल, हम लोगों को वो चाहिए। तो बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं है, किस तरीके से करेंगे चलिए मैं आप लोगों को दिखाती हूँ। तो ये है बाल जो बिल्कुल वर्जन है और मैं आप लोगों को बता दूं ये मेरी बेटी है जिसके बालों में मैं करा रही हूँ। हेलो बोलो खुशी। हाय। हाय। तो ये मेरी बेटी है जिसके बालों में मैं ग्लोबल हाईलाइटिंग करा रही हूँ। आज इस हाईलाइटिंग के लिए जितने भी प्रोडक्ट मैं यूज़ कर रही हूँ उन सभी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। काफ़ी अच्छा डिस्काउंट चल रहा है सभी प्रोडक्ट के ऊपर, तो आप लोग बहुत अच्छे से उसको बाय कर सकते हैं। काफ़ी यूज़फुल प्रोडक्ट हैं, बहुत ही ट्रस्टेबल प्रोडक्ट हैं, एक बार यूज़ करके देखिएगा। और इस तरीके से अगर आप हाईलाइटिंग करेंगे तो आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली है इन प्रोडक्ट के साथ में। तो अगर वर्जन हेयर है तो उसके लिए हमें किस तरीके से मिक्सिंग करनी है वो मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। तो चलिए मिक्सिंग करते हैं। तो सबसे पहले लेंगे हम लोग ट्यूब, और ट्यूब है सेवन पॉइंट थ्री नंबर का, और इसकी मिक्सिंग करनी है हम लोगों को वन बाई वन रेशे में। तो आप लोग ट्यूब को निकाल लेंगे बहुत ईजीली, कम से कम आधा ट्यूब आप लोग देख सकते हैं मैंने जो है मिक्स कर लिया है। आधा ट्यूब कम से कम मैंने निकाल लिया है, आप लोग देख सकते हैं। इसके बाद हम लोग इसको ढक के रख देंगे, क्योंकि अगर आप इसकी जरा सा देर इसको खुला छोड़ेंगे तो इसकी गैस निकल जाएगी। उसके बाद हम लोग यूज़ करेंगे डेवलपर, ठीक है। ये है फोर्टी वॉल्यूम डेवलपर, और इसकी हम लोगों को बराबर बराबर रेशा मिलाना है, तो आप लोग अंदाजे से भी मिला सकते हैं। इस तरीके से देखिए आप देख सकते हैं ये बिल्कुल बराबर बराबर रेशा है इस टाइम। जितना हमारा ट्यूब था उतना ही हमारा डेवलपर है। तो इस तरीके से हम लोग इसकी मिक्सिंग कर लेंगे। अब मैं आपको बताती हूँ कि ब्लोंडर पाउडर का क्या काम होता है। अगर आपका वर्जन हेयर है तो आपके ट्यूब से भी बहुत आसानी से काम हो जाएगा, बिल्कुल भी आप लोगों को दिक्कत नहीं आने वाली है। अगर आप इसको प्योर में भी एप्लीकेशन करेंगे तब भी वर्जन हेयर पर बहुत अच्छा कलर देगा ये, बट फिर भी हम लोग चांस नहीं लेते हैं। अगर हमें लगेगा कि कलर नहीं आ रहा है या कुछ भी, तो हम लोग इसके अंदर थोड़ा सा पाउडर मिक्स कर लेंगे, ठीक है।
तो ये इस तरीके से हम लोग जो है वो डिब्बा खोलेंगे और इसमें एक चम्मच, देखिए एक चम्मच कम से कम डेवलपर इसमें मिक्स कर लेंगे। थोड़ा सा और डाल लेते हैं इस तरीके से। और अब इसकी हम मिक्सिंग करेंगे। अब बिल्कुल भी चांस नहीं है कि कलर ना आए, बिल्कुल आपका कलर बहुत अच्छा आएगा। मिक्सिंग कर रहे हैं बहुत अच्छे से, तो तीनों चीज़ें इसके अंदर हमें बहुत अच्छे से मिक्स करनी है ताकि कलर बहुत अच्छे से आए। सबसे मेन है मिक्सिंग। अगर आपने मिक्सिंग अच्छे से नहीं की तो आपका कलर बिल्कुल भी अच्छा नहीं आएगा। तो इसलिए मिक्सिंग करनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और बहुत ही अच्छे से जेंटली मिक्सिंग कीजिए। हमने इनके बालों के सेक्शन बना लिए हैं, तो दो सेक्शन हम लोगों ने एयर टू एयर पार्टिंग के लिए हैं और एक सेक्शन हम लोगों ने देखिए पीछे लिया है ये, और दूसरा सेक्शन नीचे लिया है, और एक हमने ये छोड़ दिया है जिससे हम स्टार्टिंग करेंगे। तो इस तरीके से आप लोगों को जो है वो बालों के सेक्शन बना लेने हैं। तो हमारे कलर की जो मिक्सिंग है वो बहुत अच्छे से हो गई है। तो चलिए एप्लीकेशन स्टार्ट करते हैं। तो आप लोग देख सकते हैं इतने बाल ही हमने लिए हैं क्योंकि ये बहुत छोटी हैं, तो इनके ना नीचे का सेक्शन हम लोगों को एक नहीं छोड़ना है। मतलब आप चाहें तो देखिए इस तरीके से भी कर सकते हैं। ये इस तरीके से हम लोग जो है यहाँ पे सिर्फ एक लेंगे, सिर्फ और सिर्फ एक। हम लोगों को यहाँ पे ज़्यादा डालने की ज़रूरत नहीं है, ओनली फॉर एक लगाएंगे हम और इस तरीके से इस पर लगा देंगे। आज मैं आपके साथ बहुत ही डिटेल में ग्लोबल हाईलाइटिंग शेयर करने वाली हूँ और किस तरीके से हम लोग करेंगे, क्या-क्या हम लोगों को प्रिकॉशन लेने चाहिए और किस तरीके से हमें वॉश करना है और किस तरीके से हमारा कलर जो है वो इवन आए, उसको हमें क्या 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 ध्यान देना है। तो आज मैं बहुत डिटेल में आप लोगों के साथ में ये वीडियो शेयर कर रही हूँ। तो देखिए इस तरीके से हम लोगों को रैप कर देना है और सिल्वर फॉइल में जब ये रैप हो जाता है तो ये हीट से अपने आप कलर जो है वो छोड़ने लगता है बाल और बहुत ईजिली हो जाता है। अब हम लोग कट डाउन जो है उस पर हमें बहुत ज़्यादा ध्यान देना है। जितनी पतली हो सके उतनी पतली लेयर निकालिए। अगर आप बहुत ज़्यादा मोटी लेयर निकालेंगे तो आपके बालों में गोल्डन कलर ज़्यादा दिखाई देगा और जो आपका बाल है ब्लैक या ब्राउन जो भी आपके बालों की कंडीशन है वो कम दिखाई देगा। तो इसलिए हम लोगों को, क्योंकि खुशी अभी बहुत ज़्यादा बड़ी नहीं है, बहुत छोटी है, चौदह पंद्रह साल की है, तो उसके अकॉर्डिंग हम लोगों ने बहुत ज़्यादा हमें डार्क वाली हाईलाइटिंग नहीं करनी है, मतलब बहुत ज़्यादा गोल्डन की साइड लेकर नहीं जाना है। तो उसके लिए हम लोगों को काफ़ी सारे प्रिकॉशन लेने पड़ेंगे, किस तरीके से लेंगे पूरी वीडियो में आप बने रहिए। और अगर वीडियो आप लोगों को पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो देखिए इस तरीके से हम लोगों को छोटे छोटे से सेक्शन निकालने हैं। खुशी की पहले भी हाईलाइटिंग हो चुकी थी, दो हाईलाइटिंग की थी मैंने उसकी कानों के पीछे वाली, तो वो बाल भी हैं, तो उसको ध्यान में रखते हुए भी हम लोगों को हाईलाइटिंग करनी हो रही है। तो देखिए इस तरीके से कोम की हेल्प से हम लोगों को कट डाउन करना है और इस तरीके से हम लोग जो है लेयर्स निकाल लेंगे पतली पतली, बहुत ही पतली पतली लेयर्स निकाली है। और अगर हमें लग रहा है कि कोई लेयर हमारी मोटी हो गई है तो हमें उस लेयर को पतला कर देना है इस तरीके से हाथ से।
बहुत ईजी होता है करना। जिस टाइम पर हम लोग आ, करते हैं उस टाइम पर हम काफ़ी कुछ अपनी तरफ से उसमें चेंज कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि ओनली फॉर जैसा वीडियो में दिखाया है वैसा ही हमें करना है। आप चाहें तो लेयर्स मोटी भी रख सकते हैं, आप चाहें तो लेयर्स पतली भी रख सकते हैं, जैसा आपको अच्छा लगे। बट मैं अपनी बेटी के उसी तरीके से करा रही हूँ जैसा मुझे उसके बालों में टेक्सचर चाहिए। तो देखिए इस तरीके से हम लोग जो है बहुत अच्छे से एप्लीकेशन करेंगे, ब्रश को बहुत अच्छे से चलाएंगे ताकि सारे बालों पर इवनली जो है वो आ, कलर, ये जो मटेरियल है वो यूज़ हो और कलर बहुत अच्छा आए। तो इस तरीके से देखिए हम लोग रैप करते चले जाएंगे सिल्वर फॉइल में। छोटे छोटे सेक्शन निकालने के बाद, बहुत ज़्यादा मोटे सेक्शन हमें नहीं निकालने हैं, थोड़े पतले पतले सेक्शन ही निकालने हैं। इन सेक्शन को निकालना भी बहुत ईजी होता है और जब आप इस तरीके से काम करेंगे तो आपके काम में बहुत ज़्यादा फिनिशिंग आएगी और काफ़ी अच्छा लगेगा। और देखिए इस तरीके से कट डाउन करना तो बहुत ही ईजी होता है, कॉम की हेल्प से हमें इस तरीके से कट डाउन जो है वो करते चले जाना है। आज काफ़ी सारे बच्चे पार्लर पर ऐसे थे जो सीखने वाले भी हैं, तो आज उन लोगों की क्लासेस क्लास भी लगी है, आ, उनको मैं हाईलाइटिंग सिखा रही हूँ। तो उन लोगों की क्लास के साथ साथ मैंने सोचा कि चलिए आप लोगों को वीडियो भी दिखाते हैं ताकि आप लोगों को भी पता चले कि जब रियल वर्क हम लोग करते हैं किसी के ऊपर तो वो किस तरीके से होता है। तो मैं आज खुशी के बालों में कर रही थी, खुशी काफ़ी दिन से बोल रही है कलर कराने के लिए अपने बालों में, और बच्चे भी काफ़ी दिन से बोल रहे थे कि मैम आ, हम लोगों को इस तरीके इसकी पूरी डिटेल समझाइए। तो मैंने सोचा कि चलिए इसी बहाने उन लोगों की भी पूरी डिटेल मैं उन लोगों को बता दूंगी। तो देखिए इस तरीके से हम लोग जो है वो रैप करते चले जाएंगे, कट डाउन करते चले जाएंगे और रैप करते चले जाएंगे। पूरे बालों में हमें इसी तरीके से एयर टू एयर पार्टिंग का जो आगे का बाल है उसमें भी, पीछे जितना बाल है उसमें भी इतने ही पतले पतले सेक्शन निकालने हैं। आप इन सेक्शन को अपने हिसाब से मोटा और अपने हिसाब से पतला कर सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि जैसा मैंने किया वैसा ही आप करें, बट जितने पतले सेक्शन निकलते हैं ग्लोबल हाईलाइटिंग में उतना अच्छा रहता है और बहुत ईजिली जो है वो सबको अच्छा पसंद भी आता है और बहुत ईजिली हो भी जाता है, बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं होती है। तो देखिए इस तरीके से आज मैं आपके साथ ये वीडियो शेयर कर रही हूँ। I hope कि आप लोगों को पसंद आ रही होगी। किस तरीके से हम लोग इसको वॉश वगैरह करेंगे वो भी मैं आज आपके साथ में इसी वीडियो में शेयर करूँगी। तो वीडियो थोड़ी सी लंबी है बट एंड तक देखिएगा, आप लोगों को बहुत काम आने वाली है। और आप लोग चाहें तो मेरे चैनल को प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर किया कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर किया कीजिए और अपने फ्रेंड सर्कल में वीडियो को शेयर किया कीजिए ताकि सब लोगों को इससे हेल्प मिले। क्योंकि मैं अपने पार्लर का ज़्यादातर आपको रियल वर्क ही दिखाती हूँ, कुछ भी ऐसा डेमो वगैरह करके नहीं दिखाती हूँ, रियल वर्क ही मैं ज़्यादा दिखाती हूँ। तो देखिए अब हम लोगों को क्या करना है, कलर एक सा है इसके लिए हमें क्या करना है कि हमें आ, कलर मतलब ये करते करते हाईलाइटिंग करते करते भी हमें नीचे की हाईलाइटिंग खोल खोल कर देखनी है। क्योंकि देखिए जैसे खुशी का बाल मैंने आपको बताया वर्जन है, तो वर्जन हेयर पे क्या है बहुत जल्दी कलर आएगा। अब आप देख सकते हैं नीचे की लेयर जो सबसे पहले हमने की थी वो हमारी अभी ये एप्लीकेशन कंप्लीट भी नहीं हुई है पूरे बालों में, उससे पहले पहले ही हमें नीचे की एप्लीकेशन, नीचे का जो पार्ट है उसको खोलना पड़ गया है। तो वो इसलिए करना पड़ गया है क्योंकि ये वर्जन हेयर है, इन पे कलर बहुत जल्दी आएगा और आप लोगों को भी इसी तरीके से करना है। अगर आप अपना कर रहे हैं या पार्लर में कर रहे हैं तो आपको नीचे की लेयर्स को बीच बीच में खोल खोल कर देखते रहना है। अगर किसी पर कलर नहीं आया तो उस पर दोबारा दोबारा ब्रश मारिए ताकि आपका बिल्कुल इवन कलर आए। कुछ लोग मुझसे फ़ोन करके भी और कमेंट करके भी पूछते हैं कि मैम जब हम लोग हाईलाइटिंग करते हैं तो हमारी हाईलाइटिंग सेम कलर की नहीं आती, कहीं पे ब्लैक रह जाता है, कहीं पे रेड हो जाता है बाल और कहीं पे मतलब ये गोल्डन कलर आता है। तो वो इसलिए होता है कि या तो आपके बालों में मेहंदी या कलर वगैरह लगा हुआ है, या इसलिए भी हो सकता है कि आपने बीच में चेक नहीं किया, आपने बीच में उसको बिल्कुल भी कॉम नहीं की, मतलब ब्रश नहीं मारा है उसके अंदर बिल्कुल भी। तो देखिए इस तरीके से ना हम लोग जो है वो बीच बीच में जब चेक करेंगे तो बिल्कुल भी आ, कलर जो है वो अनइवन नहीं आता है, बिल्कुल इवन आता है। तो हम लोगों ने चेक जहाँ तक किया वहाँ तक हम लोगों को लगा तो हम लोगों ने लेयर्स खोल दी और अभी हमने और जो चेक की थी वो अभी नहीं हुई थी, तो हम लोगों ने एप्लीकेशन स्टार्ट कर दी है। देखिए इस तरीके से। तो अब सबसे ऊपर की साइड में हम लोग आ गए हैं एप्लीकेशन करते करते। इसी तरीके से हमें पूरे बालों में एप्लीकेशन करनी है। बहुत ईजी होता है इसको करना। और मैं अपने जो पार्लर के बच्चे हैं उन लोगों से भी देखिए एप्लीकेशन करा करा के देख रही हूँ, कट डाउन भी उन लोगों से मैं करा करा के देख रही हूँ ताकि उन लोगों को भी कट डाउन करना भी आए, एप्लीकेशन करनी भी आए, ब्रश चलाना भी आए। और हम लोग जो सिल्वर फॉइल है उसका थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, थोड़ी मोटी वाली सिल्वर फॉइल लीजिएगा। बहुत ज़्यादा पतली अगर सिल्वर फॉइल होती है ना तो बहुत ज़्यादा फटने का डर लगता है और मतलब इतनी जल्दी से ना बालों में कलर आएगा नहीं क्योंकि हीट चाहिए। तो सिल्वर फॉइल जो है वो थोड़ी सी मोटी होगी तो बहुत अच्छा कलर आएगा। तो देखिए इस तरीके से ही हम लोगों ने पूरे बालों में जब इनके एप्लीकेशन कर दी, उसके बाद हम लोगों ने एक एक बाल को चेक करना स्टार्ट किया है, एक एक लेयर को हम लोग खोलना स्टार्ट किया है और उसके बाद उस पर ब्रश मारना स्टार्ट किया है ताकि कलर बिल्कुल इवन आए। ये सबसे ज़रूरी पार्ट है, इसका आपको ध्यान बहुत ज़्यादा रखना है। अगर आप ये चीज़ नहीं करेंगे तो आपका कलर इवन नहीं आएगा, बीच बीच में कहीं कम कहीं ज़्यादा आएगा, फिर आप लोगों को प्रॉब्लम होगी क्योंकि आप लोगों को आ, सारे बाल एक साथ खोलने होते हैं तो आपको काफ़ी दिक्कत आएगी क्योंकि आप फिर एक लेयर्स के लिए कैसे रुकेंगे। तो इसलिए हम लोगों को देखिए एप्लीकेशन के साथ साथ, जैसे कि अगर आगे एप्लीकेशन चल रही है तो आप पीछे के बालों को खोल खोल के देखते रहिए। टाइम लगता है हाईलाइटिंग में, आप सोच के चलिए खुशी के बाल जितने बड़े हैं उतने बालों में दो से ढाई घंटे लग गए थे हम लोगों को करने में। और देखिए आप देख सकते हैं अभी हम लोगों ने खोला तो हल्का हल्का कलर आना स्टार्ट हुआ है। ऊपर की साइड में कलर बहुत अच्छे से आ गया बट नीचे की साइड में नहीं आ रहा है अभी। तो हम लोग जब इस तरीके से ब्रश मार देंगे और इसके ऊपर थोड़ा सा मटीरियल और लगा देंगे तो इनका जो काम है इसका फास्ट हो जाएगा और जल्दी से कलर उतरेगा और बहुत ईजीली इनके बालों में हाईलाइटिंग हो जाएगी। तो I hope कि आज की वीडियो आप लोगों को बहुत अच्छी लग रही होगी। अभी तक अगर आपने ये वीडियो देखी है तो अब तो आपको एंड तक ज़रूर देखनी चाहिए, क्योंकि आगे मैं आप लोगों के साथ में बहुत कुछ शेयर करने वाली हूँ। फाइनल रिजल्ट मैं आप लोगों के साथ में शेयर करने वाली हूँ। और काफ़ी कमेंट मेरे पास ऐसे भी आते हैं कि मैम हम लोगों को आपकी वीडियो देख देख कर काफ़ी कुछ हमने सीखा है, अच्छा लगता है, बहुत ईजी आप लैंग्वेज यूज़ करती हैं। बिल्कुल मैं आप लोगों के लिए ही ये वीडियो बना रही हूँ और मुझे ये सब कुछ आप लोगों के साथ में शेयर करना अच्छा लगता है। देखिए, हर कोई जो है वो पार्लर पर जाकर नहीं सीख पाता। अगर आपके पास पॉसिबल हो तो आप बिल्कुल पार्लर पर जाकर सीखिए, बट हर कोई नहीं सीख पाता है तो काफ़ी दिक्कत आती है। तो इस तरीके से की वीडियो मैं आप लोगों को देती हूँ कि आप लोग उनको ईजीली घर पर सीख सकते हैं कि किस तरीके से हाईलाइटिंग वगैरह की जाती है। बस हमें मिक्सिंग का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है, एप्लीकेशन का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है, बीच बीच में चेक करते रहना है। अगर हम लोग एक साइड एप्लीकेशन कर रहे हैं तो हमें पीछे से खोलना स्टार्ट कर देना चाहिए। अगर हम लोगों को हम सोचेंगे कि पहले हम पूरी एप्लीकेशन कर दें और उसके बाद में खोल कर देखेंगे तो ऐसा नहीं होगा। अगर आपने इस तरीके से किया तो आपका काम जो है वो बिल्कुल भी सही नहीं आएगा, हाईलाइटिंग बहुत ज़्यादा डार्क हो जाएगी और हो सकता है कहीं कम कहीं ज़्यादा हो जाए। तो देखिए पूरे बालों में इनके एप्लीकेशन हो चुकी है और बीच बीच में हमने खोल खोल कर भी देख लिया है। और खुशी जो है ना वो बहुत थक चुकी है, क्योंकि दो ढाई घंटे बैठना एक बच्चे के लिए बहुत बड़ी बात है। तो आज हम लोगों ने उसके बालों में हाईलाइटिंग की और फाइनल रिजल्ट बहुत ही प्यारा आया था गाइज़। मैं आप लोगों को क्या बताऊँ, खुशी देखकर उसको बहुत ज़्यादा खुश थी और उसके बालों का ना एकदम से मेकओवर हो गया, बहुत ही सुंदर लग रहे थे। और देखिए इस तरीके से अब हम लोगों ने सारे बालों को जिन जिन को खोल कर उन पर ब्रश मारा था, अब उन पर कलर देखिए आप कितना प्यारा आया है। अब हम इनको खोलते चले जाएंगे। अब हम लोगों को बीच बीच में चेक करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हम लोगों ने बीच में ऑलरेडी चेक कर लिया था एक बार और उस पर ब्रश भी मार दिया था। तो अब बहुत ईजी है इसको ओपन करना। अब आप इसको ओपन करते चले जाइए और उसके बाद में आपको अपने बालों का हेयर वॉश वगैरह करना है। देखिए कलर बिल्कुल इवन आया है, आप लोग देख सकते हैं ऊपर से नीचे तक बिल्कुल इवन आया है, कहीं पर भी कम या ज़्यादा या हम लोगों को जो कलर चाहिए था वही कलर आया है। बहुत ज़्यादा लाइट की साइड नहीं चला गया, बहुत ज़्यादा डार्क नहीं रह गया। पिगमेंटेशन जो है वो बिल्कुल इवन आई है। देखिए आप लोग देख सकते हैं बिल्कुल इवन पिगमेंटेशन है। और इस तरीके का काम अगर आपको चाहिए ना तो आप लोगों को थोड़ा सा टेक्निक का ध्यान रखना होता है। और ये टेक्निक अगर आप लोगों को एक बार में समझ में आ गई तब आप बहुत ईजिली कर पाएंगे, बिल्कुल भी आप लोगों को दिक्कत नहीं आने वाली है। और इस तरीके से देखिए अगर आपने हमने अगर ये बीच में नहीं खोला होता ना तब ये इतनी अच्छी नहीं आती, तब ये इसमें कहीं डार्क कहीं लाइट शेड आते थोड़े छोटे छोटे। बट ये क्या है, हमने बीच में खोल खोल कर इस पर कई बार ब्रश मार दिया, मतलब दो बार मैंने ही खुलवाई थी और बीच बीच में मुझे जहाँ भी प्रॉब्लम लग रही थी उस पर मैं कलर जो है वो हैंड टू हैंड कलर करा रही थी बाद बाद में। तो देखिए अब हमने पूरे बाल खोल लिए हैं, अब हम इनको हेयर वॉश करेंगे। हेयर वॉश में हमें शैम्पू कंडीशनर दोनों यूज़ करना है। मैंने यहाँ पर शैम्पू कराया है बहुत अच्छे से और उसके बाद में मैंने इनके हेयर मास्क लगवाया है, मैंने कंडीशनर नहीं कराया। अगर आपके पास कंडीशनर हो तो आप कंडीशनर कीजिए, अगर आपके पास हेयर मास्क हो तो आप हेयर मास्क कीजिए, लगाइए अपने बालों में। तो हम लोगों को शैम्पू और कंडीशनर दोनों करना है। क्या होता है हाईलाइटिंग के बाद हम लोग ये सोचते हैं कि अगर हम शैम्पू करेंगे तो आ, मतलब कुछ प्रॉब्लम आ जाएगी क्या बालों में, ऐसा कुछ नहीं है। काफ़ी लोगों ने मुझसे फ़ोन करके भी और कमेंट करके भी पूछा था कि मैम हाईलाइटिंग के टाइम पर हम लोग आ, मतलब शैम्पू कर सकते हैं क्या, स्पा कर सकते हैं क्या? बिल्कुल, आप हाईलाइटिंग के बाद कुछ भी कर सकते हैं अपने बालों में। आप इस टाइम पर बहुत अच्छे से शैम्पू करिए, बहुत अच्छे से इसमें हेयर मास्क लगाइए। आप चाहें तो इसी टाइम पर आप लोग जो है वो हेयर स्पा भी ले सकते हैं। उससे आपका बाल हल्का फुल्का जो डैमेज हुआ होगा वो बिल्कुल अच्छे से रिपेयर हो जाएगा। और खुशी के बालों में मैंने जो मटेरियल यूज़ किया है, जैसे स्टिक्स का जो ट्यूब यूज़ किया था, डेवलपर वगैरह यूज़ किया था, तो उससे ना उसके बाल वैसे भी हार्म ज़्यादा नहीं हुए हैं, क्योंकि ट्यूब वाला काम जो है वो बालों को हार्म नहीं करता है। पाउडर वाला, डेवलपर वाला जो काम है वो ज़्यादा हार्म करता है। जैसे कि ब्लोंडर पाउडर और डेवलपर फोर्टी वॉल्यूम अगर हम डायरेक्ट लगा देंगे तो हमारे बालों को काफ़ी हार्म होता है। बट हम ट्यूब के साथ जब काम करते हैं तब हमारे बालों में बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होती है। थोड़ा बहुत हार्म करता है तो वो हम जब केयर करेंगे बालों की तो खुद ब खुद ही ठीक हो जाएंगे। और वैसे भी रूट से हम लोगों ने काफ़ी नीचे लिया है बालों को, तो ऐसी कोई प्रॉब्लम आने वाली नहीं है। बहुत अच्छे से जो है वो खुशी के बालों में हो गया है। शैम्पू भी हम लोगों ने बहुत अच्छे से कर दिया। और अब मैं हेयर मास्क लगवा रही हूँ उसके बालों में। हेयर मास्क हमें बहुत अच्छे से लगाकर बहुत अच्छे से मसाज करनी है। और अगर आप चाहें तो हेयर स्पा भी ले सकते हैं, बहुत ईजी होता है। तो इस तरीके की छोटी छोटी से जो क्वेश्चन थे आपके आज, I hope कि आप लोगों को काफ़ी हेल्प मिली होगी इस वीडियो से। मैं कोशिश करती हूँ कि मैं अपनी पूरी वीडियो में आप लोगों को बोल बोल कर ही सब कुछ समझाऊँ, ज़्यादा कुछ मुझे म्यूजिक म्यूज़िक वगैरह ना डालना पड़े। बीच बीच में बोलते बोलते काफ़ी चीज़ों को ना थोड़ी सी मिस्टेक भी हो जाती है, क्योंकि इतना लंबा वॉइस ओवर करना बहुत मुश्किल होता है गाइस। बट फिर भी मैं करती हूँ क्योंकि मुझे पसंद है। मैं चाहती हूँ कि आप लोगों को मैं बोल बोल कर ही सब कुछ बताऊँ और आप लोगों को बहुत ईजीली वो चीज़ें समझ में आए, क्योंकि म्यूज़िक मैं डाल दूँगी इसमें और उसके बाद आपको बताऊँगी नहीं तो आपको ठीक से समझ में नहीं आएगा कि हम क्या कर रहे थे। तो देखिए इनके जो हेयर मास्क हमने लगाया उसके बाद बहुत अच्छे से हम लोगों को मसाज करनी है। उस हेयर मास्क को बालों के अंदर बहुत अच्छे से पेनिट्रेट करना है और उसको 10 मिनट हमें बालों में छोड़ देना होता है। और इस तरीके से हम लोग कोई भी हेयर मास्क यूज़ कर सकते हैं। आप Mamaearth के हेयर मास्क आते हैं, Onion Hair Mask आते हैं और भी बहुत अच्छे अच्छे हेयर मास्क आते हैं। तो अगर इस तरीके के हेयर मास्क आप यूज़ करना चाहें तो कर सकते हैं। मैंने लिंक दिया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आ, सभी प्रोडक्ट का। जितने भी प्रोडक्ट ये इस टाइम मैंने यूज़ किए हैं इसके अंदर, मतलब डेवलपर हो गया, ब्लोंडर हो गया, या जितनी भी चीज़ें मैंने यूज़ की हैं, मैंने इनका सभी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। अगर आप चाहें तो बहुत अच्छे से उनको परचेज़ कर सकते हैं, अपने पार्लर में रख सकते हैं और बहुत अच्छे से उनको यूज़ कर सकते हैं। तो अगर आपने अभी तक हाईलाइटिंग अपने पार्लर में नहीं रखी है तो I hope कि ये वीडियो आप लोगों की काफ़ी हेल्प करेगी। एक बार कर कर देखिएगा, क्लाइंट पर बाद में ट्राई कीजिएगा, पहले किसी अपने पर ही कर कर देखिएगा, प्रैक्टिस कीजिएगा थोड़ी सी, क्योंकि सबसे मेन प्रॉब्लम क्या आती है, आप लोग ना वीडियो देखने के तुरंत बाद सीधा क्लाइंट पे लग जाते हैं। क्योंकि काफ़ी लोग मुझे फ़ोन करते हैं कि मैम हमने आपकी वीडियो देखकर ये काम किया तो थोड़ी प्रॉब्लम आ रही है। तो देखिए एकदम से वीडियो देखकर आप लोग क्लाइंट पे मत लगिए, आप लोग जो हैं पहले उसकी प्रैक्टिस करिए। आपको पहले प्रैक्टिस करनी है किसी के ऊपर, किसी अपने के ऊपर, या जो आपके बच्चे सीखने के लिए आपके पार्लर में आ रहे हैं उन लोगों के ऊपर प्रैक्टिस करिए। उसके बाद आप लोगों को जो है वो यूज़ करना है क्लाइंट के ऊपर। अब हम लोग हेयर सीरम यूज़ करेंगे। ये भी मैंने स्ट्रिक्स का हेयर सीरम लिया है, ये भी यूज़ करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। गीले गीले बालों में आप लोगों को जो है वो सीरम यूज़ करना है। बालों में बहुत अच्छे से मसाज करिए सीरम लगाने के बाद, ताकि आपके बालों में शाइन आए बहुत सुंदर सी, और आपका बाल हल्का फुल्का जो डैमेज हुआ होगा वो भी अच्छे से ठीक हो जाए और आपका बाल बिल्कुल भी फिजी ना हो। क्योंकि हाईलाइटिंग के बाद आप लोगों को सबसे बड़ी प्रॉब्लम जो आती है वो यही आती है कि बाल जो है ना वो बहुत ज़्यादा फिजी हो जाते हैं। तो वो किस लिए होते हैं? क्योंकि हम लोग उसकी केयर नहीं करते। हम लोगों को केयर करनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अच्छे से अच्छा शैम्पू यूज़ करिए, पैराबेन फ्री जो शैम्पू आते हैं उनको यूज़ कीजिए, और आप लोगों को जितने भी प्रोडक्ट आप यूज़ कर रहे हैं वो ऐसे यूज़ करिए जो आपके बालों को बहुत ज़्यादा नरिश करें, बहुत ज़्यादा मॉइस्चराइज़ करें। तो आपके बालों में बिल्कुल भी डलनेस नहीं आएगी, बिल्कुल भी फिजी आपके बाल नहीं होंगे और झड़ना भी बिल्कुल स्टार्ट नहीं होंगे। क्योंकि देखिए जब भी हम कोई भी केमिकल वर्क अपने बालों में कराते हैं तो हम लोगों को उसकी केयर बहुत अच्छे से करनी चाहिए। जैसे कि कुछ लोग मुझसे पूछते हैं रिबॉन्डिंग, स्मूथनिंग, कैरेटिन, इन सब बारे में मुझसे जब पूछते हैं तो मैं आप लोगों से कहना चाहूँगी कि इन सबसे रिलेटेड वीडियो चैनल पर अवेलेबल है। बहुत अच्छे अच्छे से डिटेल में मैंने आप लोगों को समझाया हुआ है आ, सभी का, आ, जितनी भी रिबॉन्डिंग, स्मूथनिंग किस तरीके से हमें करनी चाहिए, कैसे बालों में करनी चाहिए, उसके बाद हमें क्या क्या केयर करनी चाहिए, सब कुछ मैंने आप लोगों को जो है वो अपने चैनल पर दिखाया और बताया हुआ है। और आगे भी आप लोगों के लिए बहुत अच्छी अच्छी वीडियो आएंगी। तो देखिए इस तरीके से हमें बालों को जो है वो हंड्रेड परसेंट सुखा लेना है ड्रायर से। काफ़ी लोग मुझसे पूछते हैं कि मैम ड्रायर कहाँ से ख़रीदें, तो उसका लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है ड्रायर का भी। तो आप लोग अगर अच्छे से अच्छा ड्रायर लेने के मूड में हैं तो बिल्कुल आप लोग परचेस कर सकते हैं, क्योंकि मैं लिंक जो है वो हर प्रोडक्ट का देकर रखती हूँ अपनी वीडियो में। आप लोग डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक किया कीजिए बहुत अच्छे से, उसके अंदर काफ़ी अच्छे अच्छे प्रोडक्ट के लिंक होते हैं जो आपके बहुत काम आते हैं और काफ़ी अच्छा डिस्काउंट भी उनके ऊपर चल रहा होता है। तो देखिए ये फाइनल रिजल्ट आप देख सकते हैं कितना प्यारा आया है, और बहुत ज़्यादा लाइट शेड हमें खुशी के बालों में नहीं चाहिए था, तो हम लोगों ने ऐसा शेड दिया है कि उसके बालों का ना एकदम से मेकओवर हो गया, बहुत सुंदर उसके बाल लग रहे थे और वो भी अपने बालों से बहुत ज़्यादा खुश थी। तो I hope कि ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई हो तो please like, subscribe and share my channel. और जब भी चैनल को सब्सक्राइब करें तो प्लीज़ बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों को मिले और आपसे कोई भी वीडियो मिस ना हो। तो इस तरीके से आज मैंने आपके साथ ग्लोबल हाईलाइटिंग शेयर की है वर्जन हेयर पर, और आप लोग मेहंदी लगे हुए बालों में किस तरीके से हाईलाइटिंग कर सकते हैं या आप लोगों को कट डाउन किस तरीके से करना होता है, उन सब की वीडियो चैनल पर अवेलेबल है। एक बार अच्छे से चैनल को सर्च करिए। तो चलिए मिलते हैं अब आपसे नेक्स्ट वीडियो में। बताइएगा ज़रूर वीडियो कैसी लगी। एक नए टॉपिक और एक नई वीडियो के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.